हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। Sam Samayik Ghatna Chakra के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हम आपको जनरल कंपटीशन का मैथमेटिक्स पढ़ाएंगे। तो एग्ज़ाम कहाँ पे काम कर रहा है, किस तरीके से काम कर रहा है, थोड़ी सी बात हम उस पर करते हैं, उसके बाद हम आपको सीधे लेके चलते हैं कि क्वेश्चन पे लेके चलते हैं कि क्वेश्चन किस तरीके से अप्रोच करना है। मतलब हम जो तरीका बताना चाहते हैं, एक तरीका है फ्रैक्शन मेथड, जिस पे हम आपका काम आपसे क्वेश्चन लगवाएंगे। और फ्रैक्शन मेथड का मतलब ये हो गया कि ये ऐसा तरीका है, यह एक इकलौता एक ऐसा तरीका है जो किसी भी चैप्टर के हर क्वेश्चन पे लागू होगा, अप्लाई होगा, है ना। तो थोड़ी सी बात हम करते हैं कि एग्जाम कहाँ पे काम कर रहा है, हमें क्या करना है। एग्जाम आपका मेरे प्यारे भाइयों दो जगह काम कर रहा है। एक जगह काम कर रहा है आपका लैंग्वेज पे और दूसरा काम कर रहा है कैलकुलेशन पे। अगर हम लैंग्वेज की बात करें, अगर हम लैंग्वेज की बात करें तो लैंग्वेज केवल और केवल आपका तब अच्छा हो सकता है, यानी लैंग्वेज क्वेश्चन का आप तब पकड़ सकते हैं जब आपकी एक अच्छी प्रैक्टिस होगी, जब आपकी एक अच्छी प्रैक्टिस होगी। और अगर हम कैलकुलेशन की बात करें तो कैलकुलेशन, अगर हम कहें मैथमेटिक्स जो सब्जेक्ट आप पढ़ना चाहते हैं, जो हम पढ़ा रहे हैं, इसमें ये आपका टोटली कैलकुलेटिव सब्जेक्ट है, इसमें कैलकुलेशन ही है। और कैलकुलेशन आपका क्या होगा, जिससे आपका क्या होगा, टाइम टेकन होगा और ज़्यादा से ज़्यादा आपके टाइम जाएंगे। तो हमें सारा का सारा काम कैलकुलेशन पे करना है, यानी लैंग्वेज तो आपका प्रैक्टिस से सेट हो जाएगा, जितने ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतने अच्छे से आपकी पकड़ होगी कैलकुलेशन पे, अरे लैंग्वेज पे। लेकिन कैलकुलेशन पे हमें कैसे काम करना है, हम उस पर बात कर रहे हैं। एग्जाम करंट में जिस डाटा पे क्वेश्चन लगातार पूछ रहा है, और जैसे अगर हम आपसे कहें कैलकुलेशन टफ कब होता है, जैसे मैं आपसे कहूँ कि टू प्लस अगर थ्री की बात हम करें तो आप कहेंगे सर ये होगा फाइव, यानी टू में अगर आप थ्री आप ऐड करते हैं तो ये फाइव हो जाता है। लेकिन हम आपसे कहें कि one upon two plus one upon three, तो ये आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा, यह आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा कंपेयर इसके, इसके कंपेयर में ये थोड़ा सा टाइम टेकन होगा, ये थोड़ा सा टाइम टेकन होगा। तो हमें क्या करना है, मेरे कहने का मतलब ये है, मैं सीधे शब्दों में ये कहना चाहता हूँ कि जैसे ही आपका कैलकुलेशन फ्रैक्शन में जाएगा, जैसे ही आपका कैलकुलेशन फ्रैक्शन में जाएगा, आपका क्वेश्चन टाइम टेकन हो जाएगा और टाइम टेकन प्रोसेस हो जाएगा और आपका आता हुआ क्वेश्चन एग्जाम में छूट जाएगा, आप नहीं कर पाओगे। तो हमें इसी रास्ते से चलना है जो आसान है, यानी हम कैलकुलेशन पे काम करें तो आप इस चीज़ को आप नोटिस किए होंगे या आप नहीं नोटिस किए होंगे तो आप चेक कर सकते हैं। प्रीवियस ईयर का आप क्वेश्चन उठा के देखिए, जो पहले क्वेश्चन पूछे जाते थे पहले, वहाँ पे प्लेन डाटा, हमने आपके सामने हम एक चार्ट लेके आए हैं जो करंट में जिन पे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, हम इन्हीं पे आपका क्वेश्चन कराएंगे। तो हम, मेरा काम टोटल कैलकुलेशन पे है, हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू पे ही बात करेंगे। मेरी क्लास एग्जाम ओरिएंटेड ही होगी, फुल्ली अपडेटेड होगी, यानी करंट में जहाँ एग्जाम काम कर रहा है हम भी वहीं पे काम करेंगे, है ना। तो कहने का मतलब ये हो गया कि अगर हम आपसे कहें पहले क्या पूछा करता था, अगर डाटा देखें ten percent, twenty percent, thirty percent, twenty five percent, यानी कुल मिला जुला के ऐसे प्लेन डाटा वो दिया करता था, आसानी से क्वेश्चन आपका सॉल्व होता था इन टाइम में और आप आसानी से जवाब दे पाते थे, सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा होते थे। अभी क्या किया उसने, टोटल का टोटल काम कैलकुलेशन पे कर लिया है। कैलकुलेशन आपका फ्रैक्शन में लेके आ गया, कैलकुलेशन जैसे ही आपका फ्रैक्शन में आएगा इसका मतलब डेसिमल यानी दशमलव में आ गया, और पॉइंट में जैसे ही आपका क्वेश्चन आएगा वो टाइम टेकन हो जाएगा। हमें पूरा का पूरा काम इसी करना है। और हम ये भी बता दें आपको कि आपका जो मैथमेटिक्स वो टू पार्ट में डिवाइड है, दो भागों में बांटा गया है। अगर मैथमेटिक्स की मैं बात करूँ, मैथ की बात करूँ, यह आपका टू पार्ट में डिवाइड है, एक आपका एरिथमेटिक है, एक आपका एडवांस है। एरिथमेटिक में अगर मैं बात करूं तो एरिथमेटिक का सिलेबस आपको पता होगा, सिलेबस हम बता देंगे धीरे धीरे क्लास में, सारे के सारे के सारे सिलेबस अलग हैं। परसेंटेज में, अरे ये सॉरी, आपका एरिथमेटिक अलग है, एडवांस अलग है। एरिथमेटिक की बात अगर हम करें तो जो इसमें एक चैप्टर होता है परसेंटेज, परसेंटेज पूरी एरिथमेटिक की जान है, पूरे एरिथमेटिक की बेस है। और हम क्या करते हैं, परसेंटेज से ही स्टार्ट करते हैं, क्योंकि जो तरीका हम बताना चाहते हैं जिसका नाम फ्रैक्शन मेथड है, इसे हम रेशियो मेथड भी कहते हैं। इस मेथड माने ये मेथड परसेंटेज से ही होके जाएगा। और परसेंटेज आपका मेरे प्यारे भाइयों एक ऐसा चैप्टर है, एक ऐसा लेसन है जो जिसकी झलक आपको हर चैप्टर में दिखेगी, चाहे वो एरिथमेटिक का चैप्टर हो, चाहे वो एडवांस का चैप्टर हो। यानी परसेंटेज अगर हमने अच्छे से पढ़ लिया, परसेंटेज पे हमारी पकड़ अच्छी हो गई, तो हमें नहीं लगता है कि आपका आपको एरिथमेटिक में ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। कुछ नहीं, आप पूरी पेशेंस के साथ, पूरे धैर्य के साथ एक बार मेरी क्लास को देखिए। आप थोड़ी सी पेशेंस बना के चलेंगे तो आपको समझ में आएगा कि हम क्या बताना चाहते हैं, आपको किसकी ज़रूरत है, है ना। एग्जाम में जिसकी ज़रूरत है हम उसी पे बात करेंगे, एग्जाम जिस पे काम कर रहा है उसी पे बात करेंगे। तो हम अगर आपसे कहें, आपके सामने एक चार्ट लिखा हुआ है, चार्ट में जो आपके सामने चार्ट दिया है ये आपको याद करना है। चार्ट याद करना है तो चार्ट याद कैसे करें, चार्ट याद करने का क्या तरीका है? तो देखिए मेरे प्यारे भाइयों, आप जब एकेडमिक क्लास यानी छोटे क्लास में पढ़ा करते थे तो वहाँ पे होता क्या था कि जब हम कोई फार्मूला याद करते थे, याद करने का क्या तरीका होता था? याद करने का तरीका ये होता था कि किसी एक फार्मूले पे 10, 20, 50 क्वेश्चन अगर हम सॉल्व कर लेते हैं तो वो फार्मूला हमें याद हो जाता है। तो इसके लिए आप बिल्कुल निश्चित रहें, ये जो चार्ट है आपके सामने, ये चार्ट आपको याद होना चाहिए। याद इसलिए होना चाहिए केवल अपने टाइम को बचाने के लिए, क्योंकि हम मैथमेटिक्स में आपका जो सिलेबस है यहाँ पे हम टोटल टाइम मैनेजमेंट ही सिखाने वाले हैं कि कम से कम टाइम में आपको अपना क्वेश्चन सॉल्व करके आंसर तक कैसे पहुँचना है जिससे हमारा सिलेक्शन हो पाए। जैसे अगर हम कहें कि आ, ऐसा क्यों करना चाहते हैं कि कम से कम टाइम में क्यों करना चाहते हैं, तो देखिए ना, अगर मैं एसएससी की बात करूं तो एसएससी में आपका क्या होता है, प्री में आपका हंड्रेड क्वेश्चन देता है और इस हंड्रेड क्वेश्चन को करने के लिए वो सिक्सटी मिनट का टाइम देता है, 60 मिनट का टाइम देता है 100 क्वेश्चन को करने के लिए। यानी अगर कहें तो यहाँ पे आपके 40 क्वेश्चन या आपके 40 मिनट्स, यानी या तो 40 क्वेश्चन या आपके 40 मिनट्स क्या है यहाँ पे मैनेज करने हैं। यानी कहने का मतलब हम अगर मिनट में क्वेश्चन करना चाहें, अगर हम मिनट में क्वेश्चन करना चाहें तो या तो यहाँ से हमारे 40 क्वेश्चन काट दिए जाएं, कम कर दिए जाएं, या तो हमें 40 मिनट और दे दिए जाएं, तो ऐसा पॉसिबल है, संभव है कि हम एक मिनट में एक क्वेश्चन कर पाएंगे। लेकिन नहीं, ऐसा संभव नहीं है, ऐसा हो नहीं सकता कि आपका 100 क्वेश्चन जो दिया है उसमें से 40 क्वेश्चन कम करके 60 क्वेश्चन कर दे। और ना ये भी, ना तो ये बात संभव है कि आपके जो 60 मिनट्स दिए हैं यहाँ यहाँ पे आपको 40 मिनट और दे दिया जाए, ऐसा पॉसिबल नहीं है। यानी एग्जाम भी आपको सीधे सीधे ये इंडिकेट कर रहा है, ये कहना चाहता है कि आपको जो भी क्वेश्चंस करने हैं वो सेकंड्स में करने हैं। और आपको मेरे प्यारे भाइयों ये बात भी बहुत अच्छे से पता है कि आप जो एग्ज़ाम देना चाहते हैं, जिस एग्ज़ाम के लिए आप प्रिपेयर हो रहे हैं, उसके चार सेक्शन यानी चार सब्जेक्ट हैं। एक आपका मैथमेटिक्स है, दूसरा आपका रीजनिंग है, एक आपका जीएस है और एक आपका इंग्लिश है। यानी एसएससी के लिए कहें तो इंग्लिश, बाकी और भी एग्ज़ाम ऐसे हैं, वनडे एग्ज़ाम ऐसे भी हैं जिनमें हिंदी भी होता है। यानी हिंदी और इंग्लिश आपके ये जो कैसे सब्जेक्ट हैं ऑप्शनल है, किसी एग्जाम में हिंदी होता है, किसी में इंग्लिश होता है, है ना। लेकिन अगर हम इंडिविजुअल एसएससी की बात करें तो यहाँ पे इंग्लिश ही होता है। तो यहाँ आपके जो जीएस हो गया जो और जो आपका इंग्लिश हो गया, ये दो ऐसा सब्जेक्ट है जिनके क्वेश्चन अगर आपको आ गए तो आ गए, नहीं आया तो नहीं आएगा। कारण क्या है उसका? उसका रीज़न ये है क्योंकि ये क्वेश्चन, इनका आंसर अगर आपको याद है तो आप सेकंड में इसका जवाब दे सकते हो। स्क्रीन पे जैसे ही क्वेश्चन आएगा, अगर आपको उसका आंसर याद है, आपको तैयार है, आपकी तैयारी अच्छी है, तो आप आसानी से इन टाइम में यानी सेकंड्स में आप उस क्वेश्चन का आंसर दे पाएंगे और आप आसानी से नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ जाएंगे, आगे बढ़ जाएंगे। यानी इंग्लिश और जीएस आपके जो दो सब्जेक्ट है ना, यहाँ पे टाइम नहीं लगेगा अगर आपके क्वेश्चन तैयार हैं, आपका आपको उस क्वेश्चन का आंसर पता है। लेकिन जो आपका मैथमेटिक्स और जो आपका रीजनिंग है, ये दो सब्जेक्ट आपके कैसे सब्जेक्ट हैं, ये आपके दो कैलकुलेटिव सब्जेक्ट हैं, यहाँ कैलकुलेशन ही है। यानी यहीं पे हमें क्या करना है, टोटल टाइम मैनेजमेंट करना है। लेकिन अगर हम बात करें रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग आपका क्या है, यहाँ टोटल जादूगरी है, यहाँ पे जादू ही दिखाया जा रहा है, यानी वो ट्रिक बताते हैं, आसानी से आपके क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। लेकिन ये मेरा सब्जेक्ट नहीं, हम इस पर बात नहीं करेंगे। हम बात करते हैं मैथमेटिक्स पे। तो मैथमेटिक्स में आपको हम ट्रिक नहीं बताएंगे, हम आपको लेके चलेंगे कॉन्सेप्ट पे। ऐसा कॉन्सेप्ट जिसमें आपके एसएससी सीजीएल जो प्री लेवल का क्वेश्चन होगा, हर क्वेश्चन आपका फाइव टू सेवन सेकेंड्स में टूटेगा, यानी पाँच से सात सेकेंड में टूटेगा। यानी अगर आपकी अच्छी प्रैक्टिस है, इस जो तरीका हम बताना चाहते हैं फ्रैक्शन मेथड, इस फ्रैक्शन मेथड पे आपकी पकड़ बन गई, आपने अच्छा प्रैक्टिस कर लिया, तो पाँच से सात सेकेंड में आप प्री लेवल के क्वेश्चन को आसानी से तोड़ पाएंगे और उसका जवाब दे पाएंगे। और रही बात मेंस लेवल की बात करें, ट्वेंटी टू थर्टी सेकेंड्स यानी बीस से तीस सेकेंड में आप मेंस लेवल के क्वेश्चन को तोड़ पाएंगे अगर आपकी प्रैक्टिस अच्छी है तो, है ना। तो यहाँ पे हम आपको ये कहना चाहते हैं कि मैथमेटिक्स में हमें क्या करना है, टोटल का टोटल काम कैलकुलेशन पे करना है और कैलकुलेशन ही आपका मस्ट है। एग्जाम में वो आपको क्या करेगा, कैलकुलेशन में ही फंसाएगा और अपनी लैंग्वेज में, अपनी भाषा में आपको क्या करेगा, गोल गोल घुमाएगा। आसानी से आपको क्वेश्चन को, क्वेश्चन की जो लैंग्वेज है उसे आपको समझने नहीं देगा, ताकि आसानी से आप क्वेश्चन की लैंग्वेज को पकड़ पाएँ। वो थोड़ा सा लैंग्वेज को भी टफ करेगा, जो बात पहले बोलनी चाहिए वो बाद में बोलेगा, जो बाद में बोलनी चाहिए वो पहले बोलेगा, है ना। तो ये बातें तो होती रहेंगी क्लास में। क्लास हमारी ऐसे ही चलेगी, हम क्लास में आपको एकदम टू द पॉइंट ही पढ़ाएंगे। टू द पॉइंट पे मतलब हमारी बात होगी, एग्जाम ओरिएंटेड बात होगी, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू पे हम बात करेंगे, है ना। एग्जाम क्या कर रहा है करंट में, हमें क्या करना है सिलेक्शन लेने के लिए, ये सारी बातें हमारी क्या होंगी, टू द पॉइंट होगी, है ना। अब हम अगर बात करें कि भाई कैलकुलेशन पे काम कैसे करना है, तो आपको बहुत अच्छे से बात पता होगी, ऐसी उम्मीद हम आपसे करते हैं कि जो परसेंटेज आपका होता है, परसेंटेज का जो बेसिक रूल क्या है, जब आप किसी प्लेन नंबर को परसेंटेज में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप क्या करते हैं, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं। लेकिन जब आप किसी परसेंटेज वाला कोई नंबर हो, ऐसा नंबर जो परसेंटेज में हो, यानी परसेंटेज का सिंबल उसके साथ लगा हो, और अगर आप उसे उस सिंबल से मुक्त करना चाहते हैं, यानी आप उसे प्लेन नंबर में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तो वहाँ पे आप क्या करते हैं, हंड्रेड से डिवाइड करते हैं, यानी सौ से भाग करते हैं। ये बेसिक बातें हैं, ये उम्मीद हम करते हैं कि ये बात आपको पता है, क्योंकि ये आपके एकेडमिक सेशन की बात है, आपने छोटी क्लासों में ये आपको बताया गया है, आपने पढ़ा है, ऐसी उम्मीद हम आपसे करते हैं। यानी जैसे अगर मैं कहूँ कि फाइव को हमें परसेंटेज में लिखना है, सॉरी, अगर हमें फाइव को परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो हम क्या करते हैं, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं, यानी हम इसे लिख सकते हैं फाइव हंड्रेड परसेंट, यानी पाँच सौ प्रतिशत। लेकिन अगर इसी पाँच सौ प्रतिशत को, यानी फाइव हंड्रेड परसेंट को अगर हमें प्लेन नंबर में लिखना है तो हम क्या करते हैं, इस फाइव हंड्रेड को हम हंड्रेड से डिवाइड करते हैं, यानी सौ से भाग देते हैं, तो हमारा क्या आएगा, फाइव आएगा। यानी ये बात आपको पता है, हम ये उम्मीद करते हैं आपसे कि आपको ये बात पता होगी, ये बेसिक बातें हैं छोटी क्लासों की, आपने पढ़ा होगा। लेकिन हमें क्या करना है, हमें इस वाले तरीके पर नहीं जाना, बेसिक तो आपका है ही है, लेकिन एग्जाम में हमें कम से कम टाइम में इस कैलकुलेशन के साथ, यानी ये जो चार्ट हमने आपके सामने लिखा है, इस चार्ट, ये चार्ट आपका क्या है, करंट में एग्जाम में इसी पे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। और ये चार्ट आपका क्या है, इस चार्ट, ये चार्ट आपके किसी क्वेश्चन का एक पार्ट होगा। अब सपोज करो मैं आपसे कहूँ कि sixty six is to two by three percent यानी छाछठ से दो बटा तीन परसेंट का जो फ्रैक्शन वैल्यू है वो कितना होता है, टू अपान थ्री होता है। ये बात हमें डायरेक्ट जाननी है। अगर आप इसे करना भी चाहें तो क्या करेंगे, इस थ्री से इस सिक्स में सिक्सटी सिक्स में मल्टीप्लाई करेंगे, जो आएगा उसमें आप टू ऐड करेंगे, उसके बाद आप थ्री हंड्रेड यानी तीन सौ से डिवाइड करेंगे, भाग देंगे, उसके बाद आप देखेंगे तो टू अपान थ्री ही आएगा। इतना करने में आपका लंबा टाइम जाएगा। बस इसी टाइम को बचाने के लिए जो आपका ज़्यादा टाइम लगने वाला है या जो लगेगा, इसी का हम आपको तरीका बताना चाहते हैं, बताने वाले हैं कि इस जो आपका टाइम यहाँ पे जाता है उस टाइम से कैसे बचा जाए कम समय में। ये आपके किसी क्वेश्चन का एक पार्ट होगा, तो ये कैलकुलेशन है, यही है। अब इस कैलकुलेशन से कैसे बचना है, कैलकुलेशन है तो छोड़ के तो हटना नहीं है, हमें क्या करना है, इससे कोई ऐसा तरीका है जिस तरीके से हमें क्या करना है, आसानी से अपना क्वेश्चन सॉल्व करना है। तो देखिए हम बात करते हैं कि आ, कोई भी प्लेन नंबर यानी परसेंटेज चेंज इनटू फ्रैक्शन, यानी हम एक हेडिंग लिखना चाहते हैं, एक मिनट रुकिए ना, ऐसे कोई हेडिंग है परसेंटेज चेंज इनटू फ्रैक्शन, यानी कोई परसेंटेज वैल्यू आपके सामने है और हमें उसे फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, तो ऐसे के लिए हम क्या करें। जैसे अगर मैं आपसे कहूँ कि ये बात आपको बहुत अच्छे से पता है कि nine is to one upon, यानी ये बात हमको पता है कि nine is to one upon eleven percent का जो फ्रैक्शन वैल्यू होता है वन अपान इलेवन होता है। आपके चार्ट में दिया हुआ है, आपके चार्ट में दिया हुआ है कि नाइन इस टू नौ से ही एक बटा ग्यारह प्रतिशत का जो परसेंटेज अरे फ्रैक्शन वैल्यू है वो कितना होता है, वन अपान इलेवन होता है। और सपोज करिए कि आपके सामने कुछ ऐसा फ्रैक्शन आ जाए, यानी आपके सामने ऐसे दे दे कि थ्री अपान इलेवन कोई ऐसा फ्रैक्शन आ गया, थ्री अपान इलेवन कोई ऐसा फ्रैक्शन आ गया और हमें इसे परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, तो कैसे करेंगे। तो आपको पता है बेसिक तरीका कि भाई कोई फ्रैक्शनल वैल्यू हो, चाहे कोई प्लेन नंबर हो, चाहे कोई फ्रैक्शन में वैल्यू हो, चाहे कोई प्लेन नंबर हो, हमें जब हम जब उसे परसेंटेज में कन्वर्ट करते हैं तो क्या करते हैं, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं। अब हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया था आपका ये आ गया थ्री हंड्रेड अपान में इलेवन। अब तीन सौ के बटे में ग्यारह जो आ गया ना, अब इसे आप सॉल्व करेंगे तो कुछ तो टाइम आपका जाएगा, कुछ तो टाइम जाएगा, यानी आपका कुछ ना कुछ समय जाएगा ही जाएगा और आप उस टाइम से नहीं बच सकते, यानी टाइम आपका जाएगा ही जाएगा। ये आपका जो आएगा सॉल्व करेंगे आप, इसे सिंप्लीफाई करेंगे, ये परसेंटेज में कोई आपका क्या आएगा, मिक्स फ्रैक्शन आएगा, सही बटे में कोई फ्रैक्शन आएगा, वो आपका आंसर होगा। लेकिन मेरे प्यारे भाइयों, हमें इस रास्ते से नहीं जाना है, इस रास्ते से इसलिए नहीं जाना है क्योंकि ये रास्ता आपका टाइम टेकन है, यहाँ पे हमारा समय जाएगा। अब समय को बचाने के लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई नहीं करना है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई नहीं करना है। ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा, आसान तरीका क्या है। अगर मैं आपसे पूछूं कि थ्री अपान इलेवन को क्या हम three multiply one upon eleven लिख सकते हैं कि नहीं, थ्री अपान इलेवन को हम three multiply by one upon eleven लिख सकते हैं कि नहीं, तो आप कहेंगे सर बिल्कुल लिख सकते हैं। अगर ऐसा लिख सकते हैं तो हमें ये बात बहुत अच्छे से पता है कि जो आपका ये वन अपान इलेवन है, इसका जो परसेंटेज वैल्यू कितना है, nine is to one upon eleven percent है, nine is to one upon eleven percent है। यानी अगर हम आपसे कहें कि three multiply one upon eleven के प्लेस पे, यानी एक बटा ग्यारह की जगह पर अगर हम नौ से ही एक बटा ग्यारह लिखें तो कोई आपत्ति है? नहीं होनी चाहिए। अगर मैं कहूँ कि वन अपान इलेवन के प्लेस पे nine is to one upon eleven percent लिख दिया जाए तो बिल्कुल सही बात है। अब हम कहें कि भाई किसी भी मिक्स्ड फ्रैक्शन में, यानी किसी भी सही बटे में जब हम किसी नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो मल्टीप्लाई करने का जो बेसिक रूल है, यानी जो मैथ का बेस है, यानी करने का जो तरीका है क्या है, तो आप कहेंगे सर देखिए ना, इस थ्री से एक बार हम नाइन में मल्टीप्लाई करेंगे, इस थ्री से हम एक बार नाइन में मल्टीप्लाई करेंगे और इसी थ्री से एक बार हम मल्टीप्लाई कहाँ करेंगे, वन पे करेंगे। आपके मन में ये बात जरूर आ रही होगी कि नाइन क्या है और इलेवन वन क्या है। तो नाइन और वन की अगर हम बात करें तो ध्यान से मेरी बात को सुनिएगा। जैसे अगर हम आपसे कहें कि आप ट्वेंटी फाइव में सिक्स से डिवाइड कर दीजिए, अगर मैं आपसे कहूँ ट्वेंटी फाइव में सिक्स से डिवाइड कर दीजिए, देखिए बिल्कुल बेसिक बात है जो आपको छोटी क्लास में बताई गई है और आपके एग्जाम में जो कैलकुलेशन में जो वो काम कर रहा है, आपके साथ जो एग्जाम खेल रहा है, जहाँ पे काम कर रहा है पूरी मजबूती के साथ, वहाँ पे आपको काम करना है तो बिल्कुल बेसिक बातें जो छोटी-छोटी बातें हैं ये आपको बिल्कुल याद होने चाहिए। यहाँ पे अगर आप अपने आप को बहुत अच्छे से मजबूत नहीं किए हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट आपका क्लियर नहीं है, तो बिल्कुल आप क्वेश्चन का जवाब नहीं दे पाएंगे। यानी हम आपसे कहें ट्वेंटी फाइव वन सिक्स, तो आप कहेंगे सर देखिए ना ट्वेंटी फाइव में सिक्स से अगर हम डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, सिक्स फोर जा कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर, माइनस करेंगे वन आएगा। अब अगर हम आपसे कहें कि ऐसा कोई आपके सामने कैलकुलेशन हो तो मैं कहूँ ये फोर क्या है, तो आप कहेंगे सर देखिए ना ये आपका कोशिएंट है। कोशिएंट यानी जो आपका होता है भागफल, जो आपका होता है हिंदी में क्या बोलते हैं, भागफल बोलते हैं। अगर मैं आपसे कहूँ ये क्या होता है तो आप कहेंगे सर देखिए ना ये आपका रिमाइंडर होता है, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं शेषफल, है ना। मैं आपसे कहूँ ये सिक्स क्या होता है भाई, तो आप कहेंगे सर देखिए ये डिवाइजर होता है, जिसे हम बोलते हैं भाजक, हिंदी में क्या बोलते हैं, भाजक बोलते हैं। और जो आपका ये 25 है ना, ये क्या है, किसके प्लेस पे है, तो आप कहेंगे सर देखिए ना, ये आपका होता है डिवाइडेंट होता है, डिवाइडेंट होता है, जिसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं, भाज्य। अब ये आपका बेसिक बात है जो आपके छोटी क्लास में पढ़ाई गई है। अब आप सोचेंगे कि इसका क्या यूज है, तो बिल्कुल इसका यूज है बहुत मजबूती के साथ। यहाँ पे क्या करेगा, आपके सामने जो फ्रैक्शन लेके आएगा, मिक्स फ्रैक्शन, नियर अबाउट लगभग बच्चे क्या करते हैं, यहाँ डाउट में आ जाते हैं कि यह एक फ्रैक्शन है। आपको पता है कि जब भी हम किसी फ्रैक्शन की बात करें, फ्रैक्शन मतलब न्यूमरेटर अपान डिनोमिनेटर, यानी एन अपान डी के फॉर्म का अगर आपका कोई फ्रैक्शन है, कोई भिन्न है, यहाँ पे आपको ये बात पता है कि ये क्या होता है, न्यूमरेटर मतलब अंश होता है, हिंदी में उसे हम अंश बोलते हैं, और ये होता है आपका हर, यानी ये होता है अंश, ये आपका होता है हर, यानी अंश हर की अगर हम बात करें तो ये आपका अंश होता है, ये हर होता है। लेकिन बच्चों के दिमाग में होता है कि अगर कोई फ्रैक्शनल वैल्यू है, अगर वो कोई फ्रैक्शन है, तो फ्रैक्शन में जो ऊपर का नंबर होता है, यानी जो वन के प्लेस पे नंबर है, वो क्या होता है, वो आपका अंश होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, हिंदी न्यूमरेटर बोलते हैं। और जो आपका डी के प्लेस पे होता है वो होता है डिनोमिनेटर होता है, जिसे हम हिंदी में क्या बोलते हैं, हर बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो ये आपका क्या है, एक मिक्स्ड फ्रैक्शन है। ये आपका क्या है, एक मिक्स्ड फ्रैक्शन है। अगर यह एक मिक्स्ड फ्रैक्शन है, किस फॉर्म का है, ए इज टू, यानी ऐसे देख लो ना, A is to N upon D, A is to N upon D के फॉर्म का है, आपका मिक्स फ्रैक्शन है। तो आपको अगर मैं आपसे ये कहूँ कि जो आपने 25 में आपने 6 से डिवाइड किया है, 25 में जो आपने 6 से डिवाइड किया, यानी 25 में जो आपने 6 से भाग दिया है, अगर इसे हम मिक्स्ड फ्रैक्शन के फॉर्म में लिखना चाहें, यानी सही बटे के भिन्न के रूप में हम लिखना चाहें, तो कैसे लिखेंगे, तो आप कहेंगे सर देखिए ना, four is to one upon कितना होता है ये six, four is to one upon six. अब four is to one upon six जो आपके सामने मिक्स फ्रैक्शन लिखा गया है, उसमें आपका जो फोर है ना, ये क्वोशेंट के प्लेस पे है, वन आपका रिमाइंडर के प्लेस पे है, और आपका सिक्स क्या होता है, ये आपका डिवाइजर के प्लेस पे होता है। डिवाइजर का प्लेस कभी चेंज नहीं होता है ना। इतनी बात अगर आपको पता है मेरे प्यारे भाइयों, तो यहाँ पे जानते हैं लगभग नियर अबाउट बच्चे क्या गलती करते हैं, जो आपका ये रिमाइंडर के प्लेस पे होता है वो उसे क्या कर लेते हैं, न्यूमरेटर यानी अंश समझ बैठते हैं और वहीं पे गलती हो जाती है। तो अभी हम आपके सामने रखते हैं क्वेश्चन, वहाँ पे देखिएगा इसका क्या यूज है और गलती हमसे कहाँ होती है और हमें कहाँ सुधारना है। अगर मैं कहूँ कि थ्री अपान इलेवन को हम three multiply one upon eleven यानी three multiply nine is to one upon eleven percent लिख सकते हैं, तो जब इसका मल्टीप्लाई थ्री का नाइन में करेंगे तो कितना आएगा, ट्वेंटी सेवन और थ्री का वन में करेंगे तो थ्री अपान में इलेवन परसेंट। यानी आप बहुत आसानी से बहुत कम समय में आप बहुत आसानी से ये बता पाएँ कि थ्री अपान इलेवन को अगर हम परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे, थ्री अपान इलेवन को जब हम परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो मेरा आंसर क्या आएगा, twenty seven is to three upon eleven percent. अब अगर हम आपसे कहें कि इसमें टाइम आपका कम लगा कंपेयर किसके, जब आप थ्री अपान इलेवन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके लाएंगे ना तो आपका यही चीज़ आएगा, यानी आंसर आपका फिर भी यही आएगा, लेकिन इसके कंपेयर में आपका यहाँ पे टाइम ज़्यादा लगेगा, इसके कंपेयर में आपका यहाँ पे टाइम ज़्यादा लगेगा, मैं ये बताना चाहता हूँ। और आपको यहीं पे काम करना है, और जब तक आपका कैलकुलेशन पे आपकी अच्छी पकड़ नहीं होगी तब तक आप स्पीड मेंटेन नहीं कर पाएंगे, यानी आपकी एक अच्छी स्पीड नहीं होगी। कम समय में कर पाने का आपके पास कोई अच्छा तरीका होना चाहिए। जब आप कम टाइम में कर पाएंगे तभी आप सारे क्वेश्चन टच कर पाएंगे, जब सारे क्वेश्चन टच करेंगे तभी आप आसानी से सिलेक्शन ले पाएंगे। उसका कारण ये है कि आपको ये बात बहुत अच्छे से पता होगी कि अगर हंड्रेड क्वेश्चन का कोई पेपर है ना, तो आपके जो नियर अबाउट मेरिट जाएगी वो एट्टी प्लस जाएगी, कम से कम आपकी एट्टी एट्टी या एट्टी से ज़्यादा आपकी वो मेरिट जाएगी और आपके इतने नंबर आने चाहिए तभी आप कर पाओगे। और आपको साठ ही मिनट का टाइम देगा, तो सिक्सटी मिनट में हम अगर मिनट वाला प्रोसेस आपका होगा, यानी एक मिनट में आप एक क्वेश्चन करते हैं तो सीधी सी बात है कि आप साठ मिनट में साठ ही क्वेश्चन कर पाएंगे और हंड्रेड क्वेश्चन की जो मेरिट जाएगी वो एट्टी जाएगी या एट्टी प्लस जाएगी, इतना अनुमान लगाते हैं लोग, क्योंकि कंपटीशन आपका पीक पे है। कंपटीशन के अकॉर्डिंग अगर देखें तो एट्टी प्लस आपकी मेरिट जाएगी और इस मेरिट के अकॉर्डिंग आपने साठ ही नंबर पाया तो आप क्या हो गए, सिलेक्शन से बाहर हो गए। यानी हमें जो तरीका लेना है वो सेकंड्स वाला लेना है, तो हम उस पर काम कराएंगे। आप बिल्कुल पेशेंस के साथ मेरी क्लास में क्लास को आप देखिए, रेगुलर वे में क्लास को आप देखते रहें। हम आपकी हर समस्याओं का समाधान मेरे पास है, आपकी जो भी समस्या है हर समस्याओं का तोड़ है। लेकिन उसके लिए हम आपसे फिर से एक बार कह रहे हैं कि आप बिल्कुल पेशेंस यानी पूरे धैर्य के साथ क्लास को देखिए। आप बिल्कुल भी ये ना सोचिए क्या बताया जा रहा है, ये जो बताया जा रहा है इसका आगे बहुत यूज है। यूज क्या है कि जब भी आप कैलकुलेशन आपके सामने आएगा आप ऐसे सेकंड में कैलकुलेशन करके आगे निकल जाएंगे। कब? जब आपके पास करने का तरीका है। आप सीधे समझिए ना इस बात को कि थ्री अपान इलेवन में हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं तो मेरा कितना टाइम जाएगा। हाँ, हमने अभी भी बताया कि जो भी आपके सामने फ्रैक्शनल वैल्यू है हमें क्या करना है, उसके डिनोमिनेटर हमने चार्ट में भी चार्ट भी लिखवा दिया। अच्छा, चार्ट आपको जो लिखवाया गया है ये चार्ट याद करना है, क्यों याद करना है, कैसे याद करना है, तो हमें ये तरीका कैसे, जैसे हम बता रहे हैं आपको कि इस तरीके पे चलना है तो क्यों चलना है, चलना इसलिए है। जैसे मैं अगर आपसे कहूँ, छोटी सी बात है कि फिफ्टी परसेंट अगर आपके सामने है और हमें क्या करना है, इसे फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, ये परसेंटेज वैल्यू है, हमें इसे फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। तो कन्वर्ट करने का क्या तरीका होगा? तरीका ये होगा मेरे भाई कि आप कहोगे कि सर परसेंटेज में है और हमें एक प्लेन नंबर में कन्वर्ट करना है। तो कन्वर्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, हमें बेसिक चीज़ें मालूम है, पहले से ही क्लास में, छोटी क्लास में बताया गया है। क्या बताया गया है कि हम हंड्रेड से क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे। यानी जैसे ही हम परसेंटेज का सिंबल हटाते हैं ना, वैसे ही जैसे ही हम परसेंटेज का सिंबल हटाते हैं वैसे ही हंड्रेड से हम क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं। अब आप इसे सिंप्लीफाई करोगे तो आपका वन अपॉइंट टू आएगा। आपका कितना आ गया, वन अपॉइंट टू आ गया। तो मैं यही बताना चाहता हूँ मेरे प्यारे भाइयों कि जो आपका फिफ्टी परसेंट है ना, हमें फिफ्टी परसेंट को पचास के बटे में सौ यानी फिफ्टी अपॉन हंड्रेड नहीं लिखना है, हमें डायरेक्ट फिफ्टी परसेंट को वन अपॉइंट टू सोचना है। यानी हमें क्या करना है, अपनी सोच को यहाँ न रखकर अपनी सोच को हमें यहाँ रखनी है। हमें अपनी सोच को बढ़ाना है, सोच को बढ़ानी है। क्यों बढ़ानी है? क्योंकि हमें टाइम बचाना है। ये लिखने में मेरी बहादुरी नहीं है, हमें ये जानने में बहादुरी है कि फिफ्टी परसेंट को वन पॉइंट टू करें, हम जानें और समझें, कैलकुलेशन में उसी का यूज करें डायरेक्ट, ताकि हम टाइम बचा पाएँ, है ना। और टाइम बचाने के लिए सारा खेला है, बाकी और कुछ नहीं है, इसका कोई और उद्देश्य, कोई और पर्पज नहीं है। मैथमेटिक्स में जो सिलेबस है सारे टीचर वही पढ़ा रहे हैं, सिलेबस पढ़ाया जा रहा है, सिलेबस में जो तरीका है वही है, सबके तरीके अलग अलग हैं, पढ़ाने का तरीका अलग है। हाँ, हमें क्या करना है, केवल मैथमेटिक्स का सिलेबस नहीं कंप्लीट करना है, हमें टाइम मैनेजमेंट करना है, यानी कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन करने हैं। तो उसका क्या तरीका है, हम ट्रिक पे नहीं जाते हैं। क्यों ट्रिक पे नहीं जाएंगे? क्योंकि ट्रिक आपका एक ऐसा तरीका है जो आपका हर क्वेश्चन पे लागू होगा। इस टाइप का क्वेश्चन तो ये ट्रिक आपने देखा होगा, बुक आप पढ़े होंगे तो बुक में होगा कि भाई ये क्वेश्चन है, जैसे किसी भी चैप्टर में नियर अबाउट अगर परसेंटेज की बात करें तो कम से कम ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव यानी बीस से पच्चीस टाइप के क्वेश्चन बनाए जा चुके हैं। तो ऐसे क्वेश्चन पे आप जब प्रैक्टिस करोगे ना, वहाँ पे बुक में हमने देखा होगा इस टाइप के क्वेश्चन तो ये ट्रिक, इस टाइप के क्वेश्चन तो ये ट्रिक, इस टाइप का क्वेश्चन तो ये ट्रिक। ऐसे जब आप जाते चलते चले जाओगे तो लगभग बहुत से ट्रिक आपको याद करने होंगे। और आपको ये बात भी बहुत अच्छे से पता है, नहीं पता है तो अभी से आप समझिए इस बात को कि जब एग्जाम हॉल का प्रेशर पड़ता है तो रटा रटाया चीज़ भूल जाता है। तो हमें क्या करना है, ट्रिक पे काम नहीं करना है, हमें ट्रिक पे काम नहीं करना है, हमें काम करना है कॉन्सेप्ट पे। कॉन्सेप्ट ऐसा है जो आपका ट्रिक का भी बाप है, यानी ट्रिक से भी अच्छा है। यह आपका साथ एग्जाम हॉल का प्रेशर पड़ेगा तब भी नहीं छोड़ेगा, आपके साथ हमेशा रहेगा और आपको सिलेक्शन दिला के ही दम लेगा, है ना। और ट्रिक है तो ट्रिक में हम ट्रिक भी बताएंगे, ऐसा नहीं ट्रिक नहीं बताएंगे, मेरे पास ट्रिक भी बहुत है, हम ट्रिक भी बताएंगे, लेकिन साथ साथ हम आपको कॉन्सेप्ट बता के चलेंगे क्योंकि ये मेन है। हम इसको साथ में लेके चलेंगे, कॉन्सेप्ट को साथ में लेके चलेंगे। कॉन्सेप्ट यानी हमें क्या करना है, मेरा जो टारगेट है, मेरा टारगेट ये है कि मैथमेटिक्स में मैं आपकी समझ बढ़ा दूं। जब आप कॉन्सेप्ट के साथ चलेंगे तो आपकी समझ बढ़ेगी, और समझ जब आप बढ़ेगी आपकी तब आप सेल्फ डिपेंड होंगे, यानी आत्मनिर्भर होंगे। सेल्फ डिपेंड जब हो जाएंगे तभी आप एग्जाम में क्वेश्चन आसानी से कर पाएंगे, क्योंकि सीधी सी बात है कि जो क्वेश्चन मैं बताऊंगा जरूरी नहीं कि वही सेम टू सेम क्वेश्चन आने वाला है। हाँ, कॉन्सेप्ट आपका अगर मजबूत है, कॉन्सेप्ट क्लियर है, बेसिक कॉन्सेप्ट, बेसिक फंडामेंटल आपका बहुत अच्छे से क्लियर है, तो आप आसानी से क्वेश्चन किसी भी तरीके से, चाहे वो कैलकुलेशन के थ्रू, चाहे वो लैंग्वेज के थ्रू, किसी भी तरीके से क्वेश्चन को मोल्ड करेगा, घुमाएगा, तो आप आसानी से इन टाइम में उसका जवाब दे पाएंगे। बस मेरा उद्देश्य ये है, है ना। तो हम आपको सीधे लेके चलते हैं कैलकुलेशन कैसे कराना है। तो कैलकुलेशन में अगर मैं आपसे कहूँ कि 25%, हमें ये बात पता है बहुत अच्छे से, ये बात हम जानते हैं कि यदि 25% का जो फ्रैक्शन वैल्यू कितना वन अपान फोर होता है। आपके सामने ऐसा कोई नंबर आ गया थ्री अपान फोर, ऐसा कोई फ्रैक्शन आ गया, ऐसा कोई फ्रैक्शन आ गया थ्री अपान फोर, कोई ऐसा फ्रैक्शन आ गया जिसे आपको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, तो आप क्या करोगे? तो आपके दिमाग में यही होगा कि हमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना है। क्यों कर देना है कि छोटी क्लासों में आपके पढ़ाई गई ये बात कि हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना है अगर हमें परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो। लेकिन हम कहते हैं कि ये नहीं करना है क्योंकि इसमें आपका टाइम जाएगा, कंपेयर जो हम बताना चाहते हैं उसकी तुलना में आपका टाइम यहाँ ज़्यादा लगेगा और हमें टाइम ही बचाना है। तो हमने क्या कहा कि हमें कुछ नहीं करना है, जो फ्रैक्शन होगा उसे हमें ऐसे लिख लेना है, यानी थ्री अपान फोर को क्या हम बहुत आसानी से ये नहीं लिख सकते हैं कि three multiply one upon four, यानी तीन बटा चार को हम तीन मल्टीप्लाई वन अपान फोर बहुत आसानी से लिख सकते हैं। ये बात आप समझते हैं। अगर इतनी बात आप समझते हैं तो आपको ये बात भी बहुत अच्छे से पता होगा कि वन अपान फोर का जो परसेंटेज वैल्यू है कितना है, आप कहेंगे सर ट्वेंटी फाइव परसेंट है, पच्चीस प्रतिशत होती है। कुछ नहीं, हमें उसका परसेंटेज वैल्यू वहाँ पे रख देना है, यानी थ्री मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव परसेंट यानी पच्चीस प्रतिशत। अब ट्वेंटी फाइव से आप थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आएगा सेवेंटी फाइव परसेंट। ये आपका आंसर हो जाएगा बहुत आसानी से कंपेयर इसके कि थ्री हंड्रेड अपान में फोर, यानी इसकी तुलना में सपोज करो ये तो छोटी छोटा डाटा है, छोटी संख्या है, आसानी से यहाँ पे भी आप कैलकुलेशन कर पाओगे। लेकिन अभी हम आपको लेके चलते हैं धीरे धीरे क्लास को जैसे जैसे आगे बढ़ाएंगे वैसे धीरे धीरे हम क्लास का लेवल भी आगे बढ़ाएंगे, अच्छे कैलकुलेशन पे आपका काम कराएंगे। तो हम बिल्कुल आसान आसान चीज़ों से स्टार्ट कर रहे हैं। इसके लिए आप ये मत समझिएगा क्या पढ़ाया जा रहा है, काम का है कि नहीं, बिल्कुल आपके काम का है। मेरा विश्वास करिए, आप थोड़ी सी कैलकुलेशन पे काम कर लेंगे तो आप इन टाइम में जब क्वेश्चन का जवाब देंगे ना तो आपको अंदर से खुद महसूस होगा कि मेरा क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जा रहा है, इन टाइम में सॉल्व हो जा रहा है, तो अब हम सिलेक्शन ले सकते हैं ना। इतनी बात अगर आप समझते हैं मेरे प्यारे भाइयों, तो ज़रा मुझे एक बात और बताइए ना।
अगर हम आपसे कहें थोड़ा सा परिवर्तन करते हैं, हमें ये बात बहुत अच्छे से पता है कि sixteen is to two by three percent का फ्रैक्शन वैल्यू होता है वन अपान सिक्स, यानी सोलह से दो बटा तीन प्रतिशत का जो परसेंटेज वैल्यू होता है वो कितना होता है, एक बटा छः होता है, यानी वन अपान सिक्स होता है। अब आपके सामने ये बात हमें पता है, ये बात हमें बिल्कुल पता है, ये बात हमें याद है, ये हम जानते हैं। तो अगर आपके सामने कोई ऐसा क्वेश्चन आ गया, कैलकुलेशन करते समय आपके सामने कोई ऐसा फ्रैक्शन आ गया, फ्रैक्शन कैसा आ गया कि फाइव अपान सिक्स यानी पाँच बटे में छः टाइप का, यानी पाँच बटा छः टाइप का, यानी फाइव पॉइंट सिक्स टाइप का कोई फ्रैक्शन आ गया पाँच बटा छः, और आपको इसे परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, तो परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए आपको बेसिक बात पता है हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं करना है क्योंकि उसमें आपका टाइम जाएगा। तो हम आपको ये बताना चाहते हैं मेरे प्यारे भाइयों, आपको पाँच बटा छः यानी फाइव अपान सिक्स को five multiply one upon six लिख देना है। कितना समझना है, five multiply one upon six लिख देना है, है ना, फाइव मल्टीप्लाई वन अपान सिक्स। अब हमें ये बात भी बहुत अच्छे से पता है कि वन अपान सिक्स का जो परसेंटेज वैल्यू है कितना होता है, जो वन अपान सिक्स का परसेंटेज वैल्यू है वो कितना होता है। तो आप कहेंगे सर देखिए ना, वन अपान सिक्स का परसेंटेज वैल्यू होता है sixteen is to two by three percent, यानी सोलह से दो बटा तीन परसेंट, यानी five multiply one upon six को आप लिख सकते हैं sixteen is to two by three percent, sixteen is to two by three percent. अब कुछ नहीं करना है, आपको फाइव से मल्टीप्लाई करना है, तो फाइव से मल्टीप्लाई एक बार आपका सिक्सटीन में होगा जो कि कोशिएंट के प्लेस पे है, भागबल भागफल के प्लेस पे है, अभी अभी इसके पीछे हमने बताया आपको। और इसी फाइव का एक बार मल्टीप्लाई आपका टू में होगा जो कि रिमाइंडर के प्लेस पे है, यानी जो शेषफल की जगह पे है, है ना। तो अगर हम सिक्सटीन में फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं तो मेरा क्या आएगा, एट्टी आएगा, यानी अस्सी आएगा। सोलह पच्चीस कितना होगा, अस्सी होगा। और इसी फाइव से हम टू में मल्टीप्लाई करेंगे तो टेन होगा, यानी अब आपका नीचे कितना आ गया, सिक्स, नहीं सॉरी सिक्स नहीं आएगा भाई, आपका आएगा थ्री। भाई देखिए ना, फाइव से आपने सिक्सटीन मल्टीप्लाई किया एट्टी हो गया, इस फाइव से टू में किया तो कितना हो गया, टेन अपान में थ्री परसेंट, यानी आपके सामने जो डाटा निकल के आ गया वो कितना आ गया, आप ध्यान से बात को समझिएगा, eighty is to ten upon three percent आ गया। ये क्या आ गया, जब आपने पाँच बटा छः को परसेंटेज में कन्वर्ट किया तो आपके सामने आंसर क्या निकल के आ गया, eighty is to ten upon three percent, यानी अस्सी से ही दस बटा तीन प्रतिशत आपका आ गया। तो अगर मैं आपसे पूछूं मेरे प्यारे भाइयों क्या ये बात सही लिखी हुई है? तो आपका जवाब होगा नहीं सर, ये तो गलत है। गलत क्यों है? गलत इसलिए है कि आप ध्यान से इस बात को समझिएगा। अगर मैं आपसे कहूँ कि कोई 10 एक कोई नंबर है और आपको इसमें 3 से डिवाइड करना है, तो डिवाइड करने का बेसिक तरीका ये है कि 10 में आपने जब 3 से डिवाइड किया, यानी 10 में आपने 3 से भाग दिया, 3 3 जा कितना हो गया, 9 हो गया, और जब माइनस करेंगे तो कितना आ गया, 1 आएगा। और आपको ये जो आपके सामने स्ट्रक्चर बना अभी अभी डिवाइड का बेसिक डिवाइड जो होता है उसका जो स्ट्रक्चर बना उसमें आपका 3 किसके प्लेस पे है, तो आप कहेंगे सर ये क्वोशेंट के प्लेस पे है। हमने कहा 1 किसके प्लेस पे है, तो आप कहेंगे ये रिमाइंडर के प्लेस पे है। हमने कहा ये 3 किसके प्लेस पे है, तो आप कहेंगे सर देखिए ना ये आपका डिवाइजर के प्लेस पे है, है ना। हमने कहा ये 10 किसके प्लेस पे है, तो आप कहेंगे सर ये डिवाइडेड। हमने क्या किया, डिवाइजर को स्मॉल डी से और डिवाइडेंड को हमने कैपिटल डी, यानी ये आपका भाजक है, ये आपका भाज्य है, ये आपका भागफल है, ये आपका शेषफल है। इस तरीके से स्ट्रक्चर आपने बनाया तो आपने देखा कि जब आप 10 में 3 से डिवाइड कर रहे हैं तो आपका रिमाइंडर 1 आ रहा है। यानी आपने देखा एक चीज़ यहाँ गौर किया होगा कि जो आपका ये 3 है ना, जो आपका डिवाइजर के प्लेस पे नंबर 3 है, या आपका जो रिमाइंडर के प्लेस पे नंबर 1 है, कभी भी इससे छोटा नहीं होगा। यानी कहने का मतलब ये हो गया कि रिमाइंडर कभी भी डिवाइजर से बड़ा नहीं हो सकता। यानी रिमाइंडर के प्लेस पे जो नंबर होगा वो डिवाइजर के प्लेस पे जो नंबर होगा उससे कभी भी बड़ा नहीं हो सकता, क्योंकि बड़ा होगा, सपोज करो अगर ये 1 की जगह 4 होता तो क्या 3 से फिर डिवाइड नहीं जाता? बिल्कुल जाता। यानी रिमाइंडर, ये बात तय हो गई कि कभी भी रिमाइंडर जो आपका होता है वो डिवाइजर से बड़ा नहीं होता, डिवाइजर से बड़ा नहीं होता। क्यों? क्योंकि जब भी डिवाइजर से बड़ा होगा आपका रिमाइंडर तो डिवाइड आपका फिर से जाएगा। तो इसका मतलब ये हो गया, साफ साफ बात साबित हो गई कि अगर कोई मिक्स्ड फ्रैक्शन लिखी गई है, कोई मिक्स्ड फ्रैक्शन, फ्रैक्शन नहीं, अगर आपके सामने कोई मिक्स्ड फ्रैक्शन लिखी गई है तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में कभी भी रिमाइंडर, आपका रिमाइंडर क्या होगा, जिस प्लेस पे आपका 10 है, यानी 10 आपका रिमाइंडर के प्लेस पे है और 3 आपका डिवाइजर के प्लेस पे है। तो अभी अभी ये बात प्रूफ हुई, अभी अभी हमने इस बात को साबित किया कि आपका जो रिमाइंडर है वो डिवाइजर से कभी भी बड़ा नहीं हो सकता। यानी रिमाइंडर अगर डिवाइजर से बड़ा नहीं हो सकता तो यहाँ साफ साफ दिख रहा है कि रिमाइंडर के प्लेस पे 10 है और डिवाइजर के प्लेस पे आपका 3 है और यहाँ पे 10 आपका 3 से बड़ा है, यानी 10 is greater than 3, यानी 10 आपका 3 से बड़ा है, जो कि नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि आपका 10 रिमाइंडर के प्लेस पे है और 3 आपका किसके प्लेस पे है, डिवाइजर के प्लेस पे है। यानी डिवाइजर हर हाल में रिमाइंडर से बड़ा होना चाहिए, ब, आ, आ, बड़ा होना चाहिए। क्यों बड़ा होना चाहिए? क्योंकि रिमाइंडर बड़ा हो गया तो डिवाइड फिर से जाएगा। यानी जब तक ये वैल्यू यहाँ की वैल्यू से छोटी नहीं होती है तब तक डिवाइड आपका कंटिन्यू जाता रहेगा, है ना। इतनी बात आप समझते हैं, ये छोटी क्लास की बात है, हमने रिपीट किया, इसलिए रिपीट किया क्योंकि जो बातें आप नहीं जानते, यानी आपने जहाँ पे कमी की है, जो बात समझी नहीं है सही से छोटी क्लासों में, एग्जाम वहीं पे काम कर रहा है तो आप, ताकि आप आसानी से जवाब न दे पाओ, है ना। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो भाई ये मेरा पूरी तरह सॉल्व नहीं है। अगर ये मेरा पूरी तरह सॉल्व नहीं है तो हमें क्या करना है, हमें करना ये है कि eighty is to ten upon three percent, यानी अभी इसमें सॉल्व करना बाकी है, यानी अभी एक दो स्टेप और ये जाएगा। तो ज़रा एक बात हम आपसे पूछना चाहते हैं, ये बेसिक कॉन्सेप्ट है छोटी क्लासों का। मैं अगर आपसे कहूँ two is to one upon two, यानी दो सही एक बटा दो टाइप का कोई आपके सामने मिक्स्ड फ्रैक्शन है, ऐसा कोई मिक्स्ड फ्रैक्शन अगर आपके सामने है तो क्या इस two is to one upon two को हम टू प्लस वन अपान टू नहीं लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं, लिखा जाता है। ये आपका मैथ का बेसिक रूल है कि दो सही एक बटा दो टाइप का अगर कोई मिक्स्ड फ्रैक्शन कोई सही बटा आपके सामने है, उसे हम बहुत आसानी से दो प्लस एक बटा दो यानी two plus one upon two लिख सकते हैं। अगर हम इतना लिख सकते हैं, यानी ये दोनों के दोनों जो आपके सामने फ्रैक्शन लिखे गए हैं, इसे हमने क्या किया, टू पार्ट में डिवाइड कर दिया। इस दोनों का मीनिंग सेम है, दोनों की वैल्यू सेम है। कैसे सेम है? अगर इसे हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट करें तो टू टू जा फोर प्लस वन यानी फाइव, यानी पाँच के बटे में दो, फाइव अपान टू ये भी आएगा। यहाँ पे भी अगर हम देखें इसको एलसीएम लेके अगर हम ऐड करना चाहें, जोड़ना चाहें, टू टू जा फोर प्लस वन यानी फाइव, फाइव अपान में टू, यानी ये बात साबित हो गई कि इस दोनों ही फ्रैक्शन, जो दोनों आपके सामने मिक्स्ड फ्रैक्शन है, इन दोनों की वैल्यू सेम है, इन दोनों का मान सेम है। यानी हम बहुत आसानी से इन दोनों को क्या कर सकते हैं, सेम लिख सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है ना। अगर हम two is to one upon two को टू प्लस वन अपान टू लिख सकते हैं तो बेशक मेरे प्यारे भाइयों, मैं eighty is to ten upon three percent को बहुत आसानी से eighty plus ten upon three bracket के बाहर हमने क्या किया, परसेंटेज का सिंबल लगा दिया। बिल्कुल इत्मीनान से, बिल्कुल आराम से समझिएगा बात को, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहे हैं। ये अगर आपको ये बात समझ में आ गई तो मैथमेटिक्स में कुछ है ही नहीं, ऐसा कोई ऐसा कैलकुलेशन ही नहीं है जो आपको रोक पाए एग्जाम में इन टाइम में करने के लिए, है ना। अगर आपकी पकड़ कैलकुलेशन पे बहुत अच्छी हो गई तो तभी आप क्या कर पाएंगे, आप स्पीड मेंटेन कर पाएंगे, और आपकी स्पीड जब अच्छी होगी तभी आप कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन का जवाब दे पाएंगे। क्योंकि ये बात आपको भी पता है, अगर आप एग्ज़ाम दे रहे हैं, लगातार कंटिन्यू एग्ज़ाम दे रहे हैं, एग्ज़ाम दिया होगा तो आपने इस चीज़ को महसूस किया होगा कि 80% बच्चे ऐसे होते हैं एग्ज़ाम हॉल में बैठे होते हैं जिनका आता हुआ क्वेश्चन छूट जाता है, जिनका आता हुआ क्वेश्चन छूट जाता है।
आता हुआ क्वेश्चन छूट जाता है, आता हुआ क्वेश्चन छूट जाता है। क्यों? क्योंकि उनके पास अच्छा अप्रोच नहीं होता, कोई अच्छा तरीका नहीं होता कम से कम समय में कर पाने का। अगर आप के पास कोई अच्छा तरीका है कम से कम टाइम में कर पाने का, तो आप कैलकुलेशन पे अगर अच्छे से काम करेंगे तो आपकी स्पीड मेंटेन होगी, तब आप जाके इन टाइम में अपने सारे क्वेश्चन टच कर पाएंगे। और जब तक आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में क्वेश्चन को टच नहीं करेंगे आपका सिलेक्शन होना मुश्किल है। तो सिलेक्शन के लिए देखिए आपको मेहनत तो करना ही पड़ेगा। मेहनत का मतलब ये है स्टार्टिंग के मेरे कम से कम चार से पाँच क्लास आपको क्या है कैलकुलेशन पे ही मिलेंगे। उसके बाद धीरे धीरे जब हम कैलकुलेशन पे काम कर लेंगे तो हमारा क्या होगा, हमारा क्या होगा, स्पीड, एक अच्छी स्पीड हमारे पास होगी, अच्छी स्पीड होगी। जैसे देखें eighty is to ten upon three percent, three percent को हमने क्या लिख दिया, eighty plus three upon ten upon three लिख दिया। अब आपको ये बात बहुत अच्छे से पता है कि जब हम दस में तीन से भाग देते हैं, जब हम दस में तीन से भाग देते हैं तो मेरे पास क्या आएगा निकल के, यानी दस से दस में हम तीन से भाग देंगे तो आप करके देखिएगा आपका आएगा three is to one upon three, three is to one upon three. अब थ्री तीन से एक बटा तीन जो आपके सामने आ गया ना मिक्स्ड फ्रैक्शन, इसको भी बहुत आसानी से आप ऐसे लिख सकते हो, कैसे, three plus one upon three, यानी दस बटा तीन को, दस बटा तीन को आप बहुत आसानी से क्या लिख सकते हैं, दस बटा तीन को आप आसानी से लिख सकते हैं three plus one upon three. Bracket के बाहर हमने सिंबल लगा दिया। तो मेरे प्यारे भाइयों आपको पता है ये बात कि ये जो आपका एट्टी था, एट्टी आपका किसके प्लेस पे था, कोशिएंट के प्लेस पे था, और यहाँ पे भी ये कोशिएंट ही है, और थ्री भी आपका क्या है, three is to one upon three में जो आपका ये थ्री है ये भी आपका कोशिएंट के प्लेस पे है, यानी बहुत आसानी से एट्टी में आप थ्री ऐड कर सकते हैं, यानी अस्सी में आप तीन जोड़ सकते हैं बहुत आसानी से, इसमें कोई दो राय नहीं है। यानी आप इसको लिखना चाहें तो बहुत आसानी से ये लिख सकते हैं एट्टी थ्री इस टू, यानी eighty three plus one upon three लिखेंगे। एक स्टेप हम और लिख दे रहे हैं ताकि आप आसानी से बात को समझ पाएँ। Eighty plus one upon three bracket के बाहर हमने परसेंटेज का सिंबल लगा दिया। अब यहाँ पे आप इसे एक स्टेप और लिखना चाहें तो आपका जो फाइनल आंसर आएगा वो आएगा eighty three is to one upon three percent. यह आपका क्या हो गया मेरे प्यारे भाइयों, आंसर हो गया। किसका आंसर हो गया? जब आपके सामने फाइव अपान सिक्स टाइप का कोई फ्रैक्शन आए और उसे आपको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो आप बहुत आसानी से इस तरीके से आप बता सकते हैं। हम इतना टाइम इसलिए ले रहे हैं ताकि हम आपको समझा पाएँ, हम आपको समझाने के लिए लिख रहे हैं। जिस दिन आपकी समझ अच्छी होगी, आपकी अच्छी प्रैक्टिस होगी, तो ये करने में आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है। आप इस बात को ओरल समझ सकते हो, बिना पेन उठाए आप बहुत आसानी से बता सकते हो कि फाइव अपान सिक्स का परसेंटेज वैल्यू क्या होगा, eighty three to one upon three percent, यानी तिरासी से एक बटा तीन परसेंट। चार्ट में हमने कहीं लिखा भी होगा लिखवाया भी होगा, कहाँ पे है देखिए दिखाते हैं आपको हम। हाँ इधर है, देखिए ना आपके सामने ये लिखा हुआ है eighty three to one upon three percent का फ्रैक्शन वैल्यू कितना होता है, फाइव पॉइंट सिक्स होता है। ये बात आपको बहुत अच्छे से पता है। अगर इतनी बात आप समझते हैं मेरे प्यारे भाइयों, आगे लेके चलते हैं कि अब तो हमें लगता है कि ये बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी, समझ में ये आ गया होगा आपको कि हमें जब कोई परसेंटेज फ्रैक्शनल वैल्यू मेरे सामने कोई होता है, कोई यानी फ्रैक्शन में कोई नंबर मेरे पास होता है, हमें उसे परसेंटेज में कन्वर्ट करना होता है तो क्या तरीका होता है। तरीका हमने बताया, जैसे एक नंबर और हम लेते हैं, जैसे हमने कहा कि ये बात आपको बहुत अच्छे से पता है कि fourteen is to two by seven percent का फ्रैक्शन वैल्यू होता है वन अपान सेवन, एक बटा सात होता है। यानी चौदह से दो बटा सात परसेंट का जो फ्रैक्शन वैल्यू होता है कितना होता है, एक बटा सात होता है। यानी ये बात अगर हमको पता है और आपके सामने ऐसा कोई आ जाए, छोटा सा नंबर लेते हैं टू अपान सेवन टाइप का, यानी दो बटा सात कोई फ्रैक्शन है, कोई फ्रैक्शनल वैल्यू है और वो चाहता है कि आप इसे परसेंटेज में कन्वर्ट करो। अगर परसेंटेज में आप कन्वर्ट करने के लिए बोलता है ऐसा करना है, यानी ये भी जो हम ये आपको सिखा रहे हैं ना, ये कैलकुलेशन आपका क्या होगा, किसी भी क्वेश्चन का एक पार्ट होगा, कोई हिस्सा होगा जिस पे आपको काम करना है। यानी अगर कैलकुलेशन के किसी पार्ट पे ही अगर आपने ज़्यादा टाइम ले लिया तो सपोज करो कि क्वेश्चन आपका कैसे होगा, यानी किसी न किसी क्वेश्चन का ये कोई ना कोई पार्ट होगा भाई, ये किसी पार्ट पे हम काम कर रहे हैं और पार्ट ही आपका क्या होगा, कैलकुलेशन होगा। अगर कैलकुलेशन पे हम अच्छे से काम नहीं करेंगे तो हमारा सवाल सही टाइम पे लगेगा नहीं। यानी अगर हम बात करें कि टू अपान सेवन की बात करें तो इसे हम लिख सकते हैं two multiply one upon seven, दो गुणे एक बटा सात। अब आपको पता है कि वन अपान जो सेवन है ना, इसका जो परसेंटेज वैल्यू कितना है, fourteen is to two by seven percent, fourteen is to two upon seven percent होता है। यानी two multiply one upon seven के प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं, fourteen is to two upon seven percent, यानी चौदह से ही दो बटा सात प्रतिशत लिख सकते हैं। अगर इतना लिख सकते हैं तो आपको पता है कि इस टू का एक बार मल्टीप्लाई इस फोर्टीन में होगा। फोर्टीन क्या है, फोर्टीन आपका, अगर मैं बात करूं कि fourteen is to two upon seven क्या है, तो आप कहेंगे सर ये एक मिक्स्ड फ्रैक्शन है, एक सही बटे में कोई नंबर है, मिक्स्ड फ्रैक्शन है, है ना, सही बटे का कोई भिन्न है, और हमें क्या करना है, टू से मल्टीप्लाई करना है। तो फोर्टीन आपका क्वोशेंट के प्लेस पे है, यानी इस टू का एक बार मल्टीप्लाई फोर्टीन में होगा और इसी टू का एक बार मल्टीप्लाई टू में होगा जो कि रिमाइंडर के प्लेस पे है, है ना। तो अगर आप फोर्टीन में करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो आप कहेंगे सर देखिए ना, टू से फोर्टीन मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी एट होगा, यानी अट्ठाईस होगा। और इसी टू से मल्टीप्लाई जब हम टू में करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू टू जा फोर, अपान में कितना होगा, सेवन ना, अपान में सेवन। यानी बहुत आसानी से आप ये बता पाए कि टू अपान सेवन कोई फ्रैक्शन वैल्यू है, कोई फ्रैक्शन वैल्यू है और उसे अगर हमें परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो बहुत आसानी से हम ये लिख सकते हैं twenty eight is to four upon seven, अट्ठाईस से चार बटा सात प्रतिशत ये आपका आंसर होगा, है ना। हमें लगता है बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रही है। अगर बात आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रही है तो बस इसी समझ के साथ हम आपको लेके चलते हैं आगे नेक्स्ट क्लास पे। यानी नेक्स्ट क्लास का मतलब आज के लिए हम क्लास यहीं ब्रेक करते हैं और आज के लिए इतना ही। अब अगली क्लास में हम आपको लेके चलेंगे जो कि क्या होगा, परसेंटेज चेंज इनटू फ्रैक्शन, यानी कोई परसेंटेज वैल्यू आपके सामने होगी और हमें उसे फ्रैक्शन में कैसे करना। अभी तक हमने क्या बताया, इसके पहले हमने ये बताया कि कोई फ्रैक्शनल वैल्यू आपके सामने आती है, हम उसे परसेंटेज में कैसे कन्वर्ट करते हैं, यानी परसेंटेज में कैसे चेंज करते हैं। अब हम जो जिस टॉपिक पे बात करना चाहते हैं कैलकुलेशन के, कि आपके सामने अगर कोई परसेंटेज में वैल्यू आती है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम कहें कि four hundred forty four is to four upon nine percent, इस टाइप का इतना बड़ा कोई मिक्स्ड फ्रैक्शन परसेंटेज में आपके सामने आए तो इसका फ्रैक्शन अगर हम आपसे जानना चाहें तो आप क्या कैसे बताओगे, तरीका क्या होगा, आसान तरीका कैसे होगा। तो हमारी अगली क्लास इसी पे होगी। तो मेरे प्यारे भाइयों, आज के लिए इतना ही, क्लास को हम ये ब्रेक करते हैं।